हेलो my dear student, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Saraswati super classes में। दोस्तों, अगर आप लोग क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और Physics का boardexam2024 देने वाले हैं तो आप लोगों का बोर्ड एग्जाम डेट भी आ चुका है। तो ऐसे में आप लोग तैयारी खूब अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो इन महत्वपूर्ण प्रश्न को जरूर पढ़ लेना। जितना मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ, पूरा का पूरा प्रश्न मैं आप लोगों के लिए चुन करके लाया हूँ। My dear student, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप कह सकते हैं क्या है, आईएमपी वाले क्वेश्चन है। क्या है, आईएमपी वाले क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। देखिए, boardexam2024 जितने भी छात्र हैं और boardexam2024 में Physics का यानी कि भौतिक विज्ञान का पेपर देने वाले हैं, तो उनके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो my dear student video को लाइक कर दीजिए। देखिए, जब आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो अंदर से हमारी अंतरात्मा से एक आवाज़ उठती है और कहती है कि हाँ, जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो मेरे जो स्टूडेंट हैं वो देख रहे हैं और लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, यानी कि कुछ ना कुछ रिएक्शन कर रहे हैं, तो उनके लिए क्यों ना वीडियो बनाया जाए। जब आप लोग ना तो वीडियो को लाइक करते हैं, ना तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और ना ही कमेंट करते हैं, तो ऐसा लगता है कि कोई वीडियो को देख ही नहीं रहा है, कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है, तो चलो छोड़ो, वीडियो नहीं बनाते हैं अब। लेकिन my dear student, अगर आप लोग इस पर, इस वीडियो पर 200 लाइक का टारगेट मैं दे रहा हूं, अगर आप लोग कंप्लीट इसको कर देंगे तो मैं आप लोगों के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सभी का वीडियो मैं आप लोगों तक प्रोवाइड करूंगा my dear student. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए my dear student. यहाँ पर देखिए, आपको शुरू से लेकर के वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो को बीच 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 में बिल्कुल कट पिट नहीं करना है, क्योंकि वीडियो को बीच बीच में मैं आप लोगों को कुछ ऐसी बातें बताया हूँ जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए, क्रांतिक कोण को परिभाषित कीजिए। सेम ऐसे ही आपसे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। क्रांतिक कोण क्या होता है, इसको परिभाषित, परिभाषित कीजिए। ओके, यहाँ पर देखिए आपको लिखना कैसे है। देखिए, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में आपतन, ये अपवर्तन है, अपवर्तन सॉरी। देखिए, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 डिग्री, कितना, 90 अंश, 90 अंश हो, उसे क्रांतिक कोण कहते हैं। या, यानी कि वह क्रांतिक कोण क्या होता है, कहलाता है। एक बार फिर से देख लीजिए my dear student, क्रांतिक कोण किसे कहते हैं। देखिए, आप लोग केवल सुन करके याद करिए, क्योंकि आप लोगों के पास समय बहुत कम है। वीडियो को ऐसे चलने चलने दीजिए और जो है इसको सुन करके आप लोग एक एक परिभाषा को अपने दिमाग में बैठाइए। अब नोट करने का समय नहीं है, क्योंकि जो है समय बहुत कम बचा हुआ है। जो आपके दिमाग में फिट रहेगा, जो आपके माइंड में फिट रहेगा, केवल आप लोग वही आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में काम में आएगा। ओके, और सब कुछ काम में नहीं आने वाला है, चाहे जितना आप पूरा कापी भर करके रख दीजिए, वो काम नहीं आएगा। देखिए सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में आप अपवर्तन कोण 90 डिग्री का होता है वह क्रांति कोण कहलाता है। कितना छोटा सा परिभाषा मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ये मेरी आप लोगों से गुजारिश है my dear student. देखिए अब दूसरा वाला क्वेश्चन, उस भौतिक सिद्धांत का नाम लिखिए जिस पर प्रकाशिक तंतु का कार्य सिद्धांत आधारित है। जो प्रकाशिक तंतु होता है आप लोग पढ़े भी होंगे, जो ऑप्टिकल फाइबर होता है, यह हर वर्ष बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है my dear student. देखिए प्रकाशिक तंतु से एक न एक क्वेश्चन जरूर आता है बोर्ड एग्जाम में। उस भौतिक सिद्धांत का नाम लिखिए जिस, जिस पर प्रकाशिक तंतु यानी कि ऑप्टिकल फाइबर कार्य पर सिद्धांत यानी कि कार्य करता है। जो ऑप्टिकल फाइबर है, जो सिग्नल भेजा जाता है, किसके सिद्धांत पर काम करता है। देखिए यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। बहुत जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत है उसी के आधार पर प्रकाशिक तंतु जो है ऑप्टिकल फाइबर कार्य करता है। तो आप लोगों को इसको याद कर लेना है। देखिए लेंस की क्षमता से क्या तात्पर्य है, इसका मात्रक लिखिए। ऐसे ही आपसे क्वेश्चन पूछेगा। तो चलिए इसका आंसर मैं आप लोगों को दिखाता हूं। देखिए लेंस की क्षमता उसकी मीटर में नापी गई, यानी कि लेंस की जो क्षमता होती है उसकी मीटर में नापी गई फोकस दूरी के व्युत्क्रम के बराबर बराबर होती है। किसके बराबर होती है? जो उसकी मीटर में नापी गई फोकस दूरी के, किसके फोकस दूरी के व्युत्क्रम के बराबर होती है क्या, लेंस की क्षमता। देखिए इसे पी से प्रदर्शित करते हैं। देखिए इसका मात्रक भी पूछा पूछा था यहाँ पर, इसका मात्रक भी लिखिए। तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, डायोप्टर, यानी कि डी से हम इसको डिनोट करते हैं। ओके, डायोप्टर हो जाएगा। इस लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है। इसे किससे, इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, इसे पी से प्रदर्शित करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। पर देखिए my dear student क्या है, सेल के वैद्युत वाहक बल एवं टर्मिनल विभवांतर में अंतर स्पष्ट कीजिए। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, जो कि इस चैप्टर से बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बोर्ड एग्जाम में ऐसे सब पूछे जाते हैं। आपसे पूछे जाएगा विद्युत वाहक बल क्या होता है, टर्मिनल विभवांतर क्या होता है। अब देखिए हम दोनों परिभाषा को जोड़ दिए, इसमें अंतर स्पष्ट कीजिए। ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है my dear student, जो कि आपके boardexam2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर देखिए एकांक आवेश को पूरा परिपथ में क्या है साथ दूंगा। देखिए एकांक आवेश को पूरा परिपथ में सेल सहित प्रवाहित करने में, कोई एकांक आवेश है उसको पूरा परिपथ में सेल सहित प्रवाहित करने में सेल द्वारा दी गई ऊर्जा को उस ऊर्जा को सेल का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। किसका? सेल का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। जो ऊर्जा लगी है सेल द्वारा दी गई जो ऊर्जा है उसे सेल का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। जबकि, जबकि अब आ गया है, देखिए यहाँ पर टर्मिनल विभवांतर क्या होता है। जबकि किसी परिपथ के द्वारा बिंदुओं के बीच एकांक आवेश को, यानी कि किसी परिपथ है, कोई परिपथ है, परिपथ के दो बिंदुओं के बीच एकांक आवेश को प्रवाहित करने में किए गए कार्य को उन बिंदुओं के बीच टर्मिनल विभवांतर कहते हैं। टर्मिनल विभवांतर किसे कहते हैं? जबकि यहाँ पर इसको छोड़िए, किसी टर्मिनल विभवांतर किसे कहते हैं? किसी परिपथ के दो बिंदुओं के बीच एकांक आवेश को प्रवाहित करने में किए गए कार्य को उन बिंदुओं के बीच को टर्मिनल विभवांतर कहते हैं। ओके, आई होप कि आप लोगों को याद हो रहा होगा। देखिए अब यहाँ पर देखिए, बहुत ही important question my dear student, हर वर्ष आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। देखिए नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में पूछता पूछ ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखिए नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? देखिए नेत्र, यहाँ पर देखिए इसका आंसर मैं आपको अच्छी तरीके से दिखाऊंगा। यहाँ पर नेत्र की वह क्षमता, क्या? नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित, परिवर्तित कर सके, यानी कि नज़दीक की वस्तु को देखना है या दूर की वस्तु को देखना है उसको स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए मतलब कि आपको कैसे मतलब उसको परिवर्तित करना पड़ेगा, आपको फोकस दूरी जो है आपके नेत्र लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित करने की क्षमता को ही समंजन क्षमता कहते हैं। देखिए एक बार मैं फिर से आपको समझा दे रहा हूँ, आपको नज़दीक की वस्तु को देखना है या आपको दूर की वस्तु देखना है, यही जो फोकस करने की, जो परिवर्तित करने की क्षमता होती है उसे समंजन क्षमता कहते हैं। देखिए नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित कर नज़दीक व दूर की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है उसे ही नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। इतना ही आप लोगों को याद करना है। ओके, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत ही important important question my dear student, मैं पहले ही बताया था आईएमपी वाले क्वेश्चन है। अभी तक आप लोग अगर लाइक नहीं किए वीडियो को तो लाइक जरूर कर दीजिए my dear student. 200 like का टारगेट दिया हूं मैं, मुझे जो है पूरा भरोसा है कि जो मेरे स्टूडेंट हैं, जो मेरे प्री स्टूडेंट हैं, जिनको लगता है कि मेहनत क्या चीज़ होती है और मेहनत हम भी कर रहे हैं और आप लोग भी कर रहे हैं बोर्ड एग्जाम को लेकर के, तो मेहनत के बारे में आपको बताना नहीं है, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। तो आप लोग जो है 200 लाइक का टारगेट मैं दिया हूं आप लोगों को, उसको कंप्लीट कर दीजिए। ओके, देखिए ठोसों में उपस्थित जो ऊर्जा बैंड है उनके नाम लिखिए। एक तो आपको लिख देना है चालन बैंड और एक संयोजी बैंड। कौन कौन से? चालन चालन बैंड और संयोजी बैंड। ठोसों में उपस्थित ऊर्जा बैंडों के नाम लिखिए। बहुत ही आईएमपी वाला क्वेश्चन है, इस पर तो स्टार मैं बना दे रहा हूँ, उसको याद कर लीजिए। देखिए यहाँ पर लास्ट वाला क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए my dear student, किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु से क्या तात्पर्य है? किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु से आप क्या समझते हैं या क्या तात्पर्य है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पर देखिए अर्ध आयु मैं हेडिंग डाल दिया हूँ। किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु से क्या तात्पर्य है, तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर आपको पूरा दिखा रहा हूँ। देखिए वह समय अंतराल जिसके अंतर्गत किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की मात्रा अर्थात उसके परमाणुओं यानी कि नाभिकों, या तो आप इसको ऐसे लिख दीजिए क्वेश्चन, परमाणुओं की संख्या रेडियो एक्टिव पदार्थ क्षय के फलस्वरूप घटकर अपने प्रारंभिक मान की आधी रह जाती है। यहाँ पर देखिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। देखिए मैं बहुत ही सिंपल, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताया हूँ, कहीं पर भी आपको इतना जो सरल है, इतना सरल परिभाषा कहीं पर भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। देखिए क्या है, वह समय अंतराल जिसके अंतर्गत किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की मात्रा अर्थात उसके परमाणुओं की संख्या, उसकी परमाणुओं की संख्या अपने प्रारंभिक मान की यहाँ पर रेडियो एक्टिव पदार्थ, रेडियो एक्टिव पदार्थ क्षय के फलस्वरूप यानी कि घटकर अपने प्रारंभिक मान की आधी रह जाती है, उस रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु कहलाती है। अर्ध आयु यानी कि आधा आयु, आपको ऐसे ही पता चल जा रहा है। अर्ध आयु मतलब आधा आयु, यानी कि घटेगा ही, घटकर अपने प्रारंभिक मान की आधी रह जाती है। देखिए आधी रह जाती है तो उसे क्या कहते हैं, रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु कहते हैं। देखिए इसको टी से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, इसको टी से प्रदर्शित करते हैं। I hope कि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर भी नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल से बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो जानकारी है आपको मिलती रहेगी my dear student. तो आप लोग फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।